कि अधिए अधिए नए चप्टर सुरू करना दा हम थाय इस्टर अधिए थाय इस्टर थाय इस्टर अब यह चप्टर पढ़ेंगे थाय इस्टर तो देखिए थाय इस्टर क्या होता है सुनों तो यह सबसे पहले नाइंटीन फिफ्टी सेवन में और अधा भी थाय इस्टर हमारा फिचर में ठीक है और इसका तो सबसे उराना इस फैमिली का कई सारे थाय इस्टर में एक बडी स्टर यह थ है तो सबसे पुराना जो इसका फैमीलिका म मेंबर दा से इस्का सिलिकन कंट्रोल एक्रिफायर हम उसेmetrosं के पढ़ें भी यह इसका को 'll ही जाने किता ठीक है तो जीटरा भी थारिस्टे बनेंगे एक controlled element बनेंगे हलाकि जो SCR है वो क्या है? Half controlled प्राइक जो है वो fully controlled है SCR आपका half controlled है तो और भी है थारिस्टे के अंडर और भी आएगा आपके तो मैं पहले SCR को तेरा explain करना जाता हूं यह आपका unidirectional है और आपका half controlled है half controlled है half controlled अजब कि अब own control कर पाऊगे भी देखते हैं कैसा इसका अगर मैं internal structure दिखाऊँ आपको इसमें 3 junction होते हैं जर देखिए इसके 3 junction होते हैं basically और actual में यहां पे क्या होता है यह gate gate terminal है यह आपके gate लगाते हैं यह gate point है P plus N P plus N plus यह बने कर देखता हूं P plus N P plus N plus ठीक है plus का मतना है high doping plus का मतना high doping यह दो doping है तो इस junction को मैं बना हूं अच्छा यह point और यह point यह point यह point यह point एक मेरा anode है एक cathode है यह मेरा anode है यह नीचे वाला A यह anode है और यह कुछ cathode है K यह cathode को C से लिख रहा हूं K से लिख रहा हूं कोई भी जो देखे यह junction है J1 यह junction है J2 और यह junction है यहाँ पर कुछ आथा यह मेरा J3 तो इसको EASY भासा में द्खाने के लिए EASY में दिखाँ हूं तो मैं कैसे दिखाँ मैं जा देखो EASY यगाँ मैं दिखाने जाऊं तो मैं इसको ऐसे दिखाँ दो देखो इस तरह दिखाँ तो अच्छा यहां पे क्या दिखा धिया आप ? गेर यह एनोरे क्याद फोरड यह जंग्शन इफ-ठी राठव जंग्शन इफ भी जंग्शन इफ-ठी इन जंग्शन होते मी और एक्च ₲ प्वी इस तरह की होती है इसमें चल और लोग इस को पसागी रठते हैं सुसे बॉ highway चलिटेश है। शी करेक्ष्सिक्स पगरा देखते ALL लोग रे चलिट देखे भी चलिट आ चलिटा देखिए भी ऑजिज लो इसको वाहर की इविकाल लेते बोड़ ev अब जब देखें मैं एक चीज बता दूँ जैसे पर जंक्सन और पी अन जंक्सन फ़र आप सुनिये अगर पर पी अन जंक्सन तो अगर माल लिजे ए है अगी ली डोप और एक लाइक ली डोप इस तरफ डिफीज लिएर जादा होगी इस तरफ काम पोगी जो डिफीशन लिएर बनेगी न वह इस तरफ लिए क्यों भी क्योंकि इसके होल फिफूज हो जाएगी तो यह जादा रीजन में क्या होगा है हमें यहाँ पहुत्र से यह क्या नव है बॉल ज्याला चले जाएंगे उदर, ठीक है? फोल जाले जार चले जाएंगे एलेक्ट्रों इदर से तर आएगे तो अगर इदर सहीथ आएगे इसके उपर कोज़ चार्ज आएगा? निगेतिव, ठीक है न? बात है? ऐसे डिपीशन लेएर बनेगी करेक्थ है किस तरह की diplacial layer बनेगी ? जो लाइठी दोट साइड़े तो ज़के उसका जा कर şu है मुझे इesto बात आज़रा जोड़ा है ? यहांपे लाइठी दोट है तो कि diplacial layer यहांपे और यहांपे बनेगी वो ज्यादधातर reason किसि में होगा उसका ? एंड रीजन में होगा जँखाय? एंड रीजन में जाधा जण से रोसका ईउज़ होगा एंड रीजन बिसिकली, डिप्लेस अलेशाल एर को जढ़ा गज़ाता है करेक्ट है? आभ एक और चीज हो लिए जो reverse breakdown होता है चंग, dior का dior का breakdown होता है reverse direction, reverse breakdown कुछ इस तरह गी हो इना डार्व की करेक्रिक्रिसिक्स अगर लाइटली डॉप्ट है तो उसका रिवर्स बेक्डाउं डॉप्टेस थोड़ी सी क्या रही जादा रही तो आप यह नोग करने जे पॉइंट आप लिए जे जेश पॉइंट को और मैं लिख वाज लिख देताउं जैसे बोलो, junction with lightly dropped layers, lightly dropped layers, उसके breaker में लिख लो, at least one side of the junction requires large breakdown voltage, requires large breakdown voltage, अगर एक भी side lightly dropped है, तो उस junction को जो breakdown voltage है, reverse breakdown, reverse में जो breakdown होता है, उसको large voltage ही, यह याद रखेगा, ठीक है, और लिके, the junction with highly dropped layer, on both side require, highly dropped side, on both side require, low breakdown voltage, require low breakdown voltage, यहाद रेगाँ यह point, अब सुन्ये भीरिवाद, जैसे कि देमें आपी, यहाँ पे देखो, इस point देखो, E plus N plus, E plus, अगर भाल ने यह जिए, यह जंसर reverse bias होता है, एक मिनट के यह ऐसा मांगे जड़काए, तो इसकी तो breakdown voltage को देखो, तो क्या होता है, तो मैंने आपको पता है, आप सुनिये, यहाँ पे, यह जो जंसरे जेखी, इसमस्द दोन तरफ, Heavily Dopped है, Dopping इनकी जाग हो रखिए, तो आपको जो जगाओ, इसका जो breakdown voltage जगाना है, यह reverse bias होता है, तो क्या यह जादा voltage को जेल पाएगा, नहीं, बहुत जल्दी breakdown हो जाएगा, इसका, यह जंसर, अगर reverse होता है, तो जेल सकता है, यह जंसर भी, यह जेल सकता है, और यह ज यह जदे, इसका सबसे जादा का हिए अपकी पड़ीगा क्योंकि एक पर forward bias वगत अलग अलग अशन आपके reverse bias होगे, और reverse bias अट अलग अलग junction reverse bias होगे, तो देखते है, जो debts के सबसे जादा का अगर कर दी तो break down voltage low हो जाएगी अब बैसे लिए उसका जो avalence break down होता है ना तो ज्यादा होगी तो ज्यादा होगी क्योंकि मैं यह कह रहा हूं कि जो avalence break down होता है उसकी characteristic उसमें लगी नहीं यह आपने पढ़ा नहीं वो EDC में आता है वैसे आप EES के syllabus में है basically वो एक तरह से उसमें cumulative reaction होता है तो ज्यादा अगर doping लगा रखिया ना तो जल्दी उसका break down होता है वो जल्दी avalence break down का अले condition आती है दो तरह के break down होता है जीना break down, एक avalence break down होता है तो वो मैं अभी छोड़ा होगी इसकी को अगर आप पड़ते होता है देखें नेकसार देखें तो अब मैं ने बताया की कौन सा break down कब होगा और कैसे होगा अब मैं इसको इसके region होता है region of operation region of operation region of operation region of operation दो region of operation होता होता है ठीक है बल्कि तीन होते है सही बता हूँ पहला आएगा forward blocking mode forward blocking mode forward blocking region आप कह सकते हैं forward blocking mode दूसरा आपका आएगा forward connecting mode forward connecting forward connection mode आप दो ज़िए forward connection mode तीसरा आपका भी किये reverse blocking mode reverse blocking mode और पैसर आपके और भी है break down mode break down mode तो बैसे लिए चार मैं इसको सब्सक्राइगा तो इसके चार रीजन आपका आएगे वाई ठीक है कौन कों से बताए बने forward blocking mode, forward connection mode reverse blocking mode and break down mode तो जड़ा देखे कैसे है और इसका जो नोटे सा लोगाना को इस तरह का होगा anode, anode मेरा नीचे है हमी तो अगर मैं दिखाऊ माँ तो इसको इस तरह से दिखाऊ माँगी और यह मेरा gate तीक है उपर anode है, नीचे का थोड़ है ठीक है? तो आप चलिए, एक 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 region को जड़ा समझते है और कैसे काम करता ही हो जड़ा देखे और इसकी फिर करेक्टर स्थिस देखें ठीक है? देखें भी अगर माल लीजे मैं anode में higher voltage कर दूँ cathode से मतंब इसको forward bias कर दूँ ठीक है? anode में higher voltage कर दूँ cathode से यह मेरी v a k voltage है voltage, v a k a k का मतंब कि anode 2 cathode voltage और यह current कर दूँ i a k आप यह कैसाब़ा anode 2 cathode current ठीक है? तो जड़ा देखें, अगर मैं इस voltage को higher कर दूँ किस से हैं ठीक है जैसे माल जिए आपने वोल्ट के लगा दी कुछ यहां दस या पंद्रय वोल्ट लगा दी कुछ भी एक मिनेट के लिए आज़े माल ज़ेता है तो क्या होगा दस प्रच के लाइब घो बैंट्रि लगाईए यह दस वोल्ट की 10 volt अब यहाँ पे रहना यहाँ पे 0 इसका तो यहाँ से यहाँ तक voltage जा होती हा रही होगी decrease होती हा रही हो और voltage कभी भी अबरप्ली चेंज रही होती क्यों नहीं होती voltage अबरप्ली चेंज क्योंकि अगर voltage पोजिशन के रस्पेक्ट में X के respect में अगर अबरब्टी चेंज होगी तो उस point पे जो electric field होगी dv by dx वो क्या होनी पड़ेगी point by x में तो चेंज 0 है और voltage में इतम बद्राव होगया तो electric field की दिन हो जाएगी अजाएगी अजाएगी तो ऐसा पॉसिबल नहीं इसका मतलब voltage कभी भी अब रफ़ी चेंज नहीं होती voltage gradually change होती है अब बदाओ इसका मतलब यहां पर 10 है तो यहां पर 0 है तो इसका मतलब 10 से 0 पर gradually down हो रही है इसका मतलब 10 है तो यहां पर 8 होगी यहां पर 7 होगी यहां पर 6 होगी यहां पर 5, 4, 3, 2, 1 और फिर हापर क्या आगी? 0. क्या कहा जो? सही बात है? इसका उतर क्या होती जारी? इसका उतर क्या होती जारी? कोई दिख्का को नहीं? अब आएए इस जंट्षन पे. इस जंट्षन के एक साइड है 7 वोल्ट और एक साइड है 6 वोल्ट. तो आप मुझे दावल यह जंट्षन उपर P है नीचे N है. P पे हायर और N पे लोगर है. तो P पे हायर और N पे लोगर है तो तो क्या होता है यह जंट्षन? forward bias. इसका उतर जंट्षन जंट्षन J1 किया रहगा? forward bias. जंट्षन J1 रहेगा forward bias. अगर मेने VAK को positive गया, आप लिखिए VAK इस greater than G अगर VAK greater than G रहाे तो junction J1 क्या होगा। जेवन आपका 4 बायज होगा 4 बाइस होता जेवन आपका 4 बायज हो जाएगा क्यों हो वई? क्योंकि P पे higher i PR के कंपरिचन इक हूँ ठीजडर गए जंसन जेटोपे जेटोपे वंपर 4 डा नीचे 3 बोल्ट इसका मत्दार जेटोपे अंपर इंत फॉल कि आया है कि इसका अब्सक्राइब गॉपरे मोट वी तुक्ष्टा मुन un denied की ओपर अभाला आमिगा grid cheese एक कि पॉन यहां , औरो यहीं फॉल्ट निक वान को फॉल्ट हैjsk़ए ऑगे अगी आपका forward bias. Forward bias. आपको क्या लगदा? क्या current flow रहेगा? नहीं. क्यों? ये junction को forward bias रहे बर J2 जो है, वो reverse bias है. इसका मतलब junction J2 जो है, वो current को flow रहे ने देगा. समझया? इसका मतलब जो मेरा, जो मेरा, ये element है, जो भी आप इसको device बोलो, जो मेरा device है, वो forward bias तो हो रहका है, anode पर आया रहका है, फोर्ट bias है, but current flow नहीं हो रहा, इस लईसरीजन क्या हो रहेगे? forward blocking mode. forward blocking mode, block mode भी blocking mode. forward blocking mode, ठीक है? इसका मतलब blocking mode में है, forward bias, but ये कौन से mode में रहेगा? blocking mode में रहेगा. ये conduct कब करेगा? बताओ. जब तीनो क्या हो जए? conduct करने लग जए. जब J2 का breakdown हो जए. क्योंकि J2 forward bias तो हो नहीं सकता, अगर आप एनोर के हायर रखो बें के थोर्ट जए, तो J2 forward bias तो हो नहीं सकता, J2 forward bias हो जए होगा. तो फिर conduct कैसे होगा? obviously, क्या हो? ये breakdown हो जए. अगर ये breakdown हो गया, तो तो इसका मतलब क्या होगा? तो इसका मतलब क्या होगा? forward connection mode कब आएगा? forward connection mode आएगा, अगर J2 का breakdown हो जए तो, तभी forward connection mode आएगा, otherwise forward connection mode नहीं आएगा. तो अगर मैं इसी current test explore करो, तो जब देखिए, मैं V1 को positive बना रहा हो, तो इसका मतलब क्या होगा? तो इसका मतलब इसका मतलब आएगा. एगर कर देखिए, अब सुना, अगर मैं V1 को बढ़ाता ही, अज़े लेते रहा है, तो क्या वाइड पॉइंट पैसा आएगा की, तो आएगा इसा मतलब आएगा, सार्नियों नोग'. सारि assist Is , A & KC supply ही कहें, सारी कहें जो और किस Kणण को आधी? J to KC, क्यों कहें दो फोल्ड्म है था भाई, यह न रोकने मारे व्लेज नोगाने जोपनेले सारी जो जय व्लेज को ज़ुछाथ इसका होगा तो अताहिद विग्स नरра वर्चस भाईक? क्या हो जाएगा अमता हो जड़ा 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 हो जड इस तरह की हैंगे इसका मतब एकदम से करंट.. अगर आपके वोल्टेज इतनी रखी तो करंट भई लार्ज है रहे तो जैसे मेरेंड़ ना होता है पीछे कहा चना होता है..वोल्टेज को सो दर करंट क्या हो.. जदा लार्ज ना जाहे समघ रहो.. तो जब करेक्टर सिफर में इस तरह के हैंगे.. या उनस्टेबल रीजन है.. क्यों उनस्टेबल रीजन है बताता? अपरी लोग.. This is Unstable region.. इसको उनस्टेबल रीजन क्यों बहोत है इसको बहते है ..दू ुस लेज है .. लैचिँ परेफिन. नहीं स्टेट नहीं होगा, उदरा कुछ इस तरह का होगा. Unstable region, ठीक है हमी? इसको बोलते हैं Unstable region. और ये जो current है, इस लेचिंग करेंट, I.L. और इस करेंट इस लेचिंग करेंट, I.H. अब इसको मैं बता माँ क्या होता है. इस लेचिंग करेंट, इस करेंट इस लेचिंग करेंट इस करेंट, और ये कुछ इस तरह का होगा. आप शुरिये, इस कॉंस्टेबल रीजन क्यों भोला मैं? इस रिजन में अगर मैं ध्यान से देखूं, तो थाइरिस्ट का तो रजिस्टेंज वर निगिटिव है, कैसे निगिटिव है बदाउट? स्लोफ के वौल्टिज मेरी, फ्ली अगर फॉल्लो कलों, थे क्या होते हैं क्या हो यह विट्जा मेरी और ही और वंगी है क्या हो रहा है? तो इस रुख वर प्री बडी फिलीड ख़वी है यहाँ से यहाँ यहां में लुटेश एक्से से करते हैं करनर के बाल कुंकि आताले हैं जानीन था एक्षर हुच हुच से जाथी हाु कखे आताले में हमाले है धिर्म डिविभ से लिगछ से लिगण जाएगा रही है ये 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 वाले आज negative resistance region गें तुमको दिख नहीं रहा है negative resistance region गें इस region में operate नहीं जाना नहीं जाना तो इसमें क्या हो जा ये कम से momentally ही होता है प्रसके लिए टो ये region operating region नहीं है operating region गें तो मैंने आपको बताया कि क्यासे आपका ये कैसे आपका ये फोर रोकिंग और फोर्षर प्रावर कंडेक्शन मोड अब फैर तो कंडेक्शन गॉड इनमोड कंड़े का ब्रेक्डाउन होगा मतरब कहतोर मैं higher करदूं सी ही बात है VA K अगर मेरा negative हो जाए VA K negative होने का क्या मतलब है कि A की voltage मेरी जाता है VA-VK होता ना तो K की voltage अगर जा रहा होगी to A की voltage ए मतलब अगर polarities की up-t करदूं मैं इधर 10 कर दो इधर 0 बढ़नो तो एक मिनट के ऐसे माल दो, rough idea, तो बताओ क्या होगा? तो इधर 10 है, इधर 0 है, तो अगें क्या होगा? voltage क्या होगा? बताओ, voltage अबरफ्टली, decrease नहीं होगा, क्या होगा? दिरे दिरे decrease होगा, तो क्या होगा? इधर 10 है, इधर भी 9 होगा, 8 होगा, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 और फिजी, टीकर ग्रेजरली डाउन होगा है इसका मतब ये junction में बताओ क्या होगा? N पे 8V, P पे 7V, इसका अगें क्या रहेगा? reverse bias, तो आप लिके J3 क्या रहेगा? J3 reverse bias, J3 मेरा रहेगा reverse bias, next time बोलिए है J2, इधर 6V है इधर 5V है, तो P पे higher and end के comparison बहेगा, तो J2 क्या होगा? J2 forward bias, J2 forward bias, और J1 बोलिए होगी, J1 end पे higher and P पे, देगा end पे 4 and P पे 3 है, तो इसका मतब या रहेगा? J1 is? reverse bias, J1 आपका reverse bias रहेगा, ठीकरी? J1 आपका reverse bias रहेगा, correct है? तो इसका मतब इसमें 2 junction reverse bias रहेगा, ठीक है, बढ़ एक बात मैं बता दू, जो junction J1 है, बढ़ जबर दस्ती का reverse है, असली point तो कौन रोग रहा होगा? कौन रोग कर रहा होगा असली में? असल में कौन जी? नहीं, नहीं कर रहेगा नहीं कर रहेगा बता रहे होगा, इता है, इसमें게 happiness हो पहलिय वाले को हुदीन हो दोपिंग्स और कन सेंटे में कितने है। में ये लाइक इम्योर और को कई सीहर तो लोग दॉब कना होना । पॉस्फफ़रस करेंगे नहीं लग्रों लिये, N-type में N-type का क्या मतलब होता है? पुनसे डोपी लाएं? फॉस्फफ़रस, ठीक है? तो फॉस्फफ़रस से डोपी है, तो कितना है? टेनस दो पार यह है 13 यह रिप्रोक्समेटी टेनस बार 13 की लपी है तेनस वार 17 और नीचे वाला सबसे जो नीचे है वो है तेनस वार 19 इलेक्टॉंस पर सेंटिमेट इसमें यह है तो आप साथ देखे अब मुझे एक बात आजिए इन दोनों को से जाने है रिवर्स वाइस पे एक जे थ्री और एक जे वार तो जे 3 पे देखे एक तरफ टै निस वार 19 है एक तरफट आझे टैनस वार 17 है और इसमें एक तरफ टैनस वार 13 है और एक तरफ आज नीचे वार 19 है तो मेरे इसाब सब्सेज is जयादा ब्लोग करेगा वा गत्रत क्या है? क्योंकि तो 2019 तो दोनों तरफ है shift? एक में की अटयनेदवा दड़ी एक तरफ को एक में की अटयनेदवा सबंदी तो इसका है यह जो reverse होगा यह ज्यादा ब्लोक नी कर पाएगा ज्यादा ये जादा रोल्ट नी कर पाएगा रिवर्स को, समझ रहो? तो इसका मज़ा में तो कोन ब्लोक करेगा इसमें? वैसे बोलने के लिए तो दो नो रिवर्स बायाँ थे दो जंचन रिवर्स बायाँ थे लिख लो, the breakdown voltage of J3, the breakdown voltage of J3 is lower than the breakdown voltage of junction J1, okay, breakdown voltage of junction J3 is lower than the breakdown voltage of junction J1, okay, J1 junction से थोड़ेशी lower voltage होगी breakdown, okay, चलिए, तो reverse direction में आप रन्ना बना हूं, जरा देके reverse direction कैसा बनेगा, तो दो junction मेंने reverse wires था, तो current जो आएगा, जरा देके reverse direction में, अगर V एक हम नेगेटिव करूबा, तो जैसे diode की current इसी होती है, इसको बहुते है V breakdown, VBR, यह है VBO, break over voltage, VBO, यह है VBR, तो इसको बहुते है reverse blocking reason, reverse blocking mode, यह मैंना रिवर्स blocking mode, यह मैंना रिवर्स blocking mode, यह अप्रोक्सिमेटली सेम ही होते तरही VBR और VBO, break over or breakdown voltage, तकरिंग अब distance, मतर मैंने रिवर्स सेम ही होते है, ज्यादा फर्ट मही होते है, ज्यादा अब होते है, क्योंकि वैसे भी आप बता हो, वैसे यह बहुते हो ज्यादा होना चीए, देखा ले लो, क्यों, VBO, VBR से ज्यादा होना चीए, क्यों वही, क्यों कि इसमें क्यों से ब्रेंटान आदा, ज्येटु, ज्येटु के दोमतर फिर्टान क्यों से नेखो, ताम है, ज्यादा होना चीए, ज्यादा होना चीए, ठीक है, एल्यवे, चलिए, एप्रोशिमेटली मैं इनको, स्म उसी रीजन में रख़ते हैं, ठीक है, आघे बचते, तो म ब्रेक्डावन बोर इसके बाद आएग। यह ब्रेक्डावन बोर है। इसको आप काउंट करो जाएंगा। मैं तर एक टीन डीजन है। अब सुनो, आप ओलोगे साथ फिर तो ओन करना तो महाँ बार देश्कों। क्यों मैं? क्योंकि ओन करने के लिए क्या होना चीए होता। ओन करने के लिए ब्रेक्डावन बोल्टी से ज्यादा रगानी बढ़ी नहीं पहले। तब जाके जंसन जेटू जो होगा, आप फोर्ड ब्लोकिंग मोर में आएगा। जैसे आप इसको फोर्ड बैस करो भी है, यह क्या करना पड़ेगा मुझे बता हो। यह तो मुषिवाद आखिर, मतलब फोर्ड बोल्टेज मुझे ज्यादा अप्लाई करनी पड़ेगी। अब मा लिजे मैंने वोल्टेज यहादा अप्लाई करनी बढ़ेगी। और एक्टम से कंटेक करना सुरू कर गया। इसके अप क्या करना सुरू करता, तो इसके अप्लोटेज किया दाती है, इसके और कप्लोटेज कि आठी है, तो इक्टम से अप्रेगा गया दाएगी। का मुझेगी। पर फिर भी कुस्तों टाम लगेगा उसको। तो उसमें क्या हैगा एक्टम से पर्स आएगा लाज है। और वो मैंने यह बोला कि यह जो तरीका एवरेकों वोल्टेज वाला कि इससे जाना करो यह तुड़ा अच्छा नहीं है फिर एक और तरीका है हमारे पास क्या यह गेट जो लगा रखा है ठीक है यह काम करेंगा अब यह कैसे काम करता है ज़रा देखिए अगर मैं गेट पे थोड़ यह कोचै वाल कि डेकों बेखिए अगर आपने इसका गेट को पूपने थो आप उस ब्रेको अगर हो जागा है अगर आप जिन दी तडी प्रेकां आप क्या रखे हो एक जितना जादा आप ने गेत कराए कर रखी उत्तना ऑपने वोल्ते कॉछ उतरह कॉया वेदां यह गि VBO 2 बोलना, तो जितनी ज्यादा, VBO 2 जो होगा, ब्रेकवर वर्टेंस वो लेस होगा VBO 1 से, और लेस होगा VBO 9 से, वो तो दिखी रहे हैं, देख रहे हैं क्या जोगा, बट इस पे गेट करेंट होगा, IG2, वो क्या होगा? ज्यादा होगा IG1, समझा है अभी? IG1, वो दिखापर धंगें? कीट करेंग जितना ज्यादा होगा, उतना आँका जल्दी breakdown होगा वो दिखापर कहीं हो ऑधिक है? ओ्रक्रण्टरultur से पेंगेंगगां जल्दी breakdown होगा समॉल यावी? है इस तरह का रिजानorgन बनेगा, अभवा 안 बोलको सर ऐसा क्योん? इसका जल्दी ब्रेटण क्यों हो गया तो वो ज़ा देखते हैं जल्दी ब्रेटण क्यों हो गया चुरो जैसे आप प्लस देते हैं तो यहां पर इसका मतब इस यहां पर बहुत ज्यादा माउंट में आजाएंगे बलक आजाएंगे इस जहां के ओ59 गष्यू इस जंकर णेटर मेंट माइनरीरटी केरिंट के मेंट के वेएदे जयादा हो हुथ ठीक है मैनरीरिटी केरिंट के के वेएद जयाद हो गता है अच्छा एक बात और पात जाएंगे यह पी अनजंसर के हो अगर मैं यह बोलूँ कि मैंने यहां पर इलेक्रोन कंसेंटरेशन बढ़ा दिये इस इस रीजन ने प्लस रीजन में इलेक्रोन कंसेंटरेशन में बढ़ा दिये तो इससे क्या हुथा इलेक्रोन की कंसेंटरेशन मेरी बढ़ जाएगी इसके बbane माल नीजिए जैसे आप इसको फोट्य बैस करोकी विदसे इस इतर इलेक्रोन आएगा प्शर्ट लुशाba चाहीगा तुश सुल तब गेट से होना आएकी या फिर यह कॉसकते हो Тогда यह लक्त्रोन आएके अब इसका पतब three reason में electrons की मैंचिरटी जाना हो जाएगी electrons की concentration जाना हो जाएगी सहीबद है अगा electron की इनाटर्टिस जाना हो इस reason में तो जो यह junction j2 है अब पी रिजन में जो माइनरीटी केरिण वह क्या है एलेक्ट्रोंस और आप वे एलेक्ट्रोंस एके अंदर गजाते अब ब्रेकडाउं वह सब्खांट, जल्दी कई ब्रेकडाउन प्रेंट रहने है वह जल्दी गणा प्रेड़ जायेगा अब इसका अब ब्रेकडाउन ज तो मैंने क्या बोला मैंने आपको बोला कि अगर मैं गेट पर सप्लाई रिदा हूं तो चार्ज इसमें जाना इंजेक्ट हो जाता है पी रीजन में और उसकी वैसे जो डिप्रिशन विडित है वो चेंज ओती है और आपका ब्रेकड़ान वॉल्टेश आपकी कम हो जाती है तो इससे जल्दी ब्रेकड़ान भी ब्रेकओड आप प्रिदिश हो जाएको और जितना आप ज्यादा करेंट रखोंगे गेट पर इसक तो उतना जल्दी breakdown हो, correct अभी low voltage पर रिकड़न हो, ठीक है, तो सुनो, इसका, मतलब मैं इसका own करने का तरी, own करने, own कैसे करूँगा मैं इसको, इसको gate की pulse से own कर सकता हूँ, मतलब वैसा तो जाला very high voltage पर जाके own होगा, otherwise मैं क्या कर सकता हूँ, मैं अगर मुझे जल्दी own करन हम लोग अचीद कर सकते हैं, जो normal supply voltage होती है, उस पर इतनी high voltage हमारी नहीं आ सकते हैं, हमें क्या करना होता है, तो own करने करें मैं क्या करूँगा, इसमें pulse दे दूँगा, gate pulse दे दूँगा, अपने आप own हो जाएगा, समझाया, clear अभी, जिस instant पे gate pulse दोगे, उसी instant पे आपका आपका काम करना सुरू कर देगा, मतलब आपका थारिस्ट रहे काम करना सुरू कर देगा, नहीं आप शोड़ हो जाएगा, यह आप सुन, जो gate pulse को कुछ देर तक आपका अप्लाई करके रखनी पड़ेगी, अप ऐसानी है कि उसको बस एपार अप्लाई दिया और एपार छ करने पड़ेगी, जब तक आपका जो इसके तुरू जो करेंट है, थारिस्ट के लूग को लेचिंग करेंगे बरावना होता है, उसके बाद बेना basic gate pulse रातागा, ठीक है, उसके बाद आपका current flow अपना start हो जाएगा, ठीक है, और चलता रहेगा, current है, आप सुन, एक और करने के लिए, वो holding current से less, अभी ओफ होता है, अधरवाई ओफ नहीं होता, तो holding current क्या है, minimum current, below which, थारिस्ट टन ओफ, ठीक है, यह वो minimum current है, अगर जिससे below ने कर दिया current, तो उस पर क्या होगा, थारिस्ट आपका ओफ हो जाएगा, थारिस्ट को off करने के लिए, minimum आपको holding current स मृइ से कम current करना पड़ेगा, तब जाके यह थारिस्ट आपका off होगा, समझा भी, और ओन करने के लिए क्या तो उस पर करने के लिए क्या तुरो नहीं बता हो, ओन करने के लिए, लैचिंग करने करने क्या हो जगे, क्शिय के इससे फिर ज्यादा ही हो जाएगा, आपका, म मैं मिनिमम बोल दिया ना उसमा मतंप और कि मिनिमम नहीं बोल थिए क्या भराईना ची हो से फिर जाजाएगा मैंने बुला एक फिर लिस्ट कितना करुंद होना ची है होल्डिन गया होलाज़ना ची कर से लोग होना में ही ठागर थे तो minimum latching current आपका होना जीए, build up हो जाना जीए, तब जा रही है on होगा, तो इसका आपको on करना तो आपके हाथ में है, gate pulse हम on तो कर सकते हैं, पर same gate से off नहीं कर सकते हैं, समझाया, same gate pulse है, off नहीं कर पाई, clear अभी, को दिकत तो नहीं है, चलिए, तो मैंने आपको बताया कि turn on कै तो आप लिखो, thilister turn on methods, ठीक है, क्या-क्या, turn on method है, ठीक है, turn on methods ठीक है, turn on methods ठीक है, thilister turn on methods ठीक है, आपको समझाया गया पुनी कहानी, ठीक है, कैसे काम करेगा, कब connect करेगा, अच्छा सुनो, एक बात और सुनो, gate pulse भी तभी दो, तभी काम आएगी, जब यह कॉन से और अपने gate pulse दे दी, तब connect करेगा ही, अधरवाइस connect नहीं करेगा, जहाने की, अगर यह reverse blocking mode पर gate pulse दिये जारेगा, तो नहीं होगा कुछ भी, ठीक है, आप, circuit में आप तहीं ना जरा, जब हम circuit में इसको लगाएगे न, तो आपको बतार लेगा कि, कब आपको gate pulse देनी है, gate firing angle बोलते न, basically, वो basically यह gate pulse होती है, तो firing angle alpha, कब कामियाँ होगा, उसको कामियाँ होने के लिए forward connection mode को होना चलिए, forward blocking mode होना चलूरी है, समझाया, तभी आप firing angle दो, तभी आप firing दो gate दो, चलिए, अब जड़ना देखते है, or turn on के क्या-क्या method, सबसे पहला method लिए, सबसे पह turn on methods, मैं लिखा रहा हूँ, थारिस्टर turn on methods, तो सबसे पहला लिखिए, क्या है, forward voltage triggering, forward voltage triggering, इसका क्या मतलब मेचर देखो, इसका उतर यह है कि, आप क्या करो, जो break over voltage learning को, उतना forward bias कर दो इसको, तो सबसे जिंबल है, तो पता ही जा में, ठीक है, forward voltage triggering में क्या होता है, जो, load to इसको आप क्या करतो, break over voltage से जाला करतो, आपने आप turn on हो जाएगा, ठीक है, इसको कौन सा method बोलते है, forward voltage, तो आप लिख लो, बेसको, ठीक है, forward voltage लिख लो, इसको, ठीक है, forward voltage लिख लो, एपने थोड़ा बहसा में लिख लो, आपको न थोड़ी छोटी language आरी छी है, एक language ह अगर तो आप मतलब यह से, पयोथर काहँ थे खात जीके खाव लिए, लदेर को सी जाले को रोड़ी है, पूरी लाइन पोर दो ही है, गोपा के लिख लुटे, बेखस से, जाले कॉठ करोदे को तो अपनी आपकर है पर इसको बना रही है, अड़ पनी बना लो, आइसा है मैंने अपनी कोई ऐसी लेक्वेज बना ले जिसमें एक लाइन का मतलब मैंने एक चोटे से अक्सर में चुछाँ देखे तो चीट करना इस तरह दो है अगा मुझे कोई अक्षाम लिग में हो तो मैं पूरे पहरे गड़ा अपने दो आध तीन अक्सर में लिग दो प्रुफी ने चाहसे आध में लिखे लेक्वेज नहीं चीट करना बहुतीजिए उठेट इस तरह साथ भी एक उतका उसको बनाना तो आध पी सुचेंग और की क्या हुना है अध पर बेस मुझे अधु आध में तुम दिखाऊ गए क्या जे हैं लिखिये है इता है लिखिये दिए दिए भी लिखिये दिए है a forward voltage degree. forward voltage degree मेल दिए है when forward voltage is applied between anode and cathode with gate circuit open with gate circuit open, gate percussion लो काल लोगो है junction J2 is reverse biased then the junction J2 is reverse biased so the diplitial layer will be formed across J2 धीजागो लारा नेखिन स्ट्रेति में आप रिका लार, देखिककल लाई लाई मatल लहा लुगाँ आप लुगो लियाए लुगो लुगेटल नाप लुगेटल में लुगो अगल का मकलिफ नियाप लैको now if VAK is increased gradually if VAK is increased gradually now if VAK is increased gradually a stage comes a stage comes when the depletion layer across junction J2 verishes a stage comes when depletion layer across junction J2 verishes okay? so at this moment J2 is said to be Z to have Avalence Breakdown okay? and they say this voltage is break-off voltage VPO and then what happens when the thyristor will turn on? okay? what happens when the thyristor will turn on? the thyristor will turn on? correct? next time after the Avalence Breakdown now this is the case in the water you know that the the sound of Shadi has shown all the things no Shadi was not shown before the first one who was that? that is the love of Kambachrama no the love of Kambachrama don't say it no that is the love of Shadi what is Shadi's first one? no Shadi was shown before the first one yes Shadi's first one what is Shadi? what is Shadi saying? किए भूस्तान पूस है को खेसे का लिए लिसल पैच ले 1 तोनि origin解ок इसमें की चाटी के बहुत अधिका से बाता है अरिखेस पालगा धे लिए । लिए कालगाँ चालगे तो में गह वखना ने तुछ तो कालगाते है, देखो अगर इसका avalanche breakdown हो गया तो फिर ये reverse blocking capabilities रोटीश की वो आपकी रोटीश कर देगा So if the anode voltage is reduced from VBO, jho break over voltage रोटीश की इसका avalanche breakdown है उस voltage रोटीश की का रोटीश की कर आपका रोटीश की रोटीश की वी रोटीश का रोटीश की कर देखो तो लिख लो, if the anode voltage is reduced below VPO, SCR will continue conduction of the current SCR will continue conduction of the current SCR can now be turned off only by reducing the anode current below a certain value called the holding current SCR can now be turned off only by reducing the anode current below a certain definite value called holding current cold holding current, that means what will you do to do to the anode current? Holding current below the current, so this is the first method, which is? This is your forward voltage degree, next you will find the gate triggering, so I will write what you know about gate triggering I will write what you need to do, okay, let's go, gate triggering you all know, okay If the gate current is removed, if the gate current is removed, before the rising of anode current to a certain value called latching current, if the gate current is removed, before the rising of anode current to a certain value called latching current, if the gate current is removed before the rising लशानोड करेंग रडe लयकल लाद लादेध लादेध दन्ब्हाल साजिक लो लगे so the gate pulse width should be selected with some extra key okay so the gate pulse should be selected accordingly okay so holding current and letting current, next we will click dv by dt trickling dv by dt trickling, one more thing is dv by dt trickling i know i know who to do this, in the gate there is no other thing so many times it is necessary, dv by dt trickling now listen, what is dv by dt trickling? i know what i mean, what is dv by dt trickling, co-stamping so i can tell you if i will say that junction j1 and j3 then it has fault one, right? junction j1 and j3 then fault one is fault so depending on what you want to call it, all of these situations are the same all of these situations are the same so in j2 is the great is the same one is the same again with f plus, it's the same and what are the same risk of it? and what you can say, it's the same, it's the same you can say, the same negative charge and the same the same even negative charge तो इसका बताए एक तरह का capacitance बना हुआ है एक तरह का capacitance, junction capacitance बन गया है अब सुनो, अगर कोई capacitance होता है तो उसमें जब current होता है, तो क्या होता है? C, dv by dv तो जो भी अगर मैं यहां पर voltage apply करूँगा अगर उस voltage को, वो मेरी voltage छोटी है voltage को magnitude बड़ा नहीं है ब्रेक और voltage काफी काम हो voltage बट मैं उसको अगर मैं एकदम से apply करूँगा तो जैसे voltage anode के तरह apply करोगे एकदम से वो सारी-जारी voltage किसके तरह आएगी है एकदम से किसके तरह supply करोगे? इस capacitor के तरह supply करोगे उससे क्या होगा बताजरा? उससे जो current आएगा इसके तरह वो क्या होगा? क्योंकि अगर आप एकदम से apply करोगे कम voltage है बट कम time में apply कर रहे हो तो dv by dt बढ़ जाएगा ना? माल लीजे आप 10 volt apply कर रहे हो बट जो time ले रहे हो वो माल लीजे 0.5 microseकिंग ले रहे हो इसको बटा ना? रहे हो इसको पता ना? का Ч्षी लिग लोगर भी हाँ इसको बट तव ऐद्ट Terry को क्योंकि अगर इसको हो रहे हो ड i-n कि call that dv by dt is high, the charging current IC, the charging current of the junction capacitor, the charging current of the junction capacitor will be high. If the rate of rise of third voltage dB by dt is high, then the charging current of the junction capacitor will be more, will will be more. This current, this charging current plays the role of the gate current and turn on, this charging current plays the role of the gate current. If charging current will play the role of the gate current and turn on and turns on the SCR even though the gate signal is zero, even though the gate signal is zero, you understand it? Now listen to me. For this reason, the amount of voltage will not be needed. The amount of voltage will be needed, only the amount of voltage will be needed. The rate of rise, dB by dt, which is more than the current. Next time, we'll see. Next is temperature triggering. Next, we'll see temperature triggering. Thermal triggering. Temperature triggering. Temperature triggering. Temperature triggering and thermal triggering. Now see, temperature triggering. What happens here? What happens here? Reverse by junction. Go to the motor. So it's leakage current. If it's a junction, somehow will increase the current. Then the leakage current will increase the current. Then what happens here? The current will build up and the current will break down. So, you'll see this. Thermal triggering. As the temperature of junction Z2 increases, the width of the layer decreases. The width of the junction Z2 decreases. Okay? This further leads to more leakage current. This further leads to more leakage current. The leakage current will increase the current. And therefore, more junction temperature. The more leakage current will increase the current. The more leakage current will increase the current. आप दिखा सकते उसको, तो current अगर उसमें बढ़ेगा जंसन में, तो उसका इसको रार, वही बढ़ेगा, समझ रहो? तो और जयदा temperature बढ़ेगा. So, with the cumulative process, तो एक दूसरे को enhance करेगा, temperature current को बढ़ाएगा, leakage current को बढ़ाएगा, leakage current को बढ़ादेगा, तो एक तरह से कौन सा action होगा, cumulative action होगा, मतलब positive feedback बढ़ जाएगा, उससे क्या होगा, दीरे दीरे आपका current, leakage current आपका बढ़ता चला जाएगा, समझ या? और वह leakage current आपका main diode error current होगा, main error current होगा, ठीक अभी, कोई दीखा दोब है, आज यह बढ़ता है, नेक्स आप लिखे, light triggering, light triggering, light का भी वही concept है, light triggering में, हम laser डालते हैं, इसको जंसरे को गरव करते हैं, और again वही concept सी, ठीक है, तो उससे दूर से trigger कर सकते हैं, जब high voltage में use करते हैं हम इनको, very high voltage, त एसे थारिस्टरजी में laser triggering होती है, उनको बोलते है, L-A-S-E-A, आप लिखे, लोग उनको बोलते है, L-A-S-E-A, ठीक है, light activated S-E-A, light activated S-E-A, ठीक है, ठीक है, यह में लिखे, high voltage, HVDC में, cross कर यह use कर जाते हैं, वहाँ पे हम HVDC में, inverter operation कर भाते हैं, इससे, वहाँ पे इसक तो turn on alpha firing angle देने के लिए, हम इसके use करते हैं, आप पढ़ोगे, हम HVDC में कैसे use होता है, इसे जल्दी switching में रहती है, जल्दी तो नहीं, वह temperature गरम होना चाहिए, उनको लेजर कितने है, उसका लगा रहे है, उसका लगा रहे है, टेंजरी का उसके डिपेंड करता है, वह तो आप नहीं पढ़े है, ठीक है, तो की स्वाधे से आप लेजरी को, ठीक है, तो की स्वाधे से आप लेजरी को, ठीक है